मेरे channel Khushansh blog and gardening में आप सभी का स्वागत है। आज एक खूबसूरत इंडोर Dracaena plant की हम Repotting करने जा रहे हैं। हम इसे नर्सरी से लाए थे, तब इसे ऐसे ही पॉलीथीन पे ही रखे हुए हैं। आज एक महीने बाद इसे Repotting करने जा रहे हैं। तो इसके लिए Repotting सॉइल की आपको जानकारी देंगे, वाटरिंग कितनी करनी है उसकी जानकारी देंगे, मिक्सिंग soil mixing किस प्रकार की होनी चाहिए ये आपको बताएंगे। एंड काउडन कंपोस्ट और टेन टेन परसेंट अपना जो कोकोपीट और रेत होना चाहिए। और आप इसमें फंजीसाइड का प्रयोग ज़रूर करिएगा, क्योंकि फंगीसाइड के प्रयोग से ना फंगस नहीं लगते हैं, क्योंकि ठंड और बरसात के मौसम में फंगस लगने के चांस बहुत रहते हैं पौधे में। अगर आप Repotting करेंगे तो तो फंगीसाइड का प्रयोग ज़रूर करें और इसे अच्छे से मिक्सिंग कर लें। पूरे जो कि चार हमने यूज़ किए हैं, चार प्रकार के मटेरियल का, उसे अच्छे से मिक्सिंग कर लें, उसके बाद ही गमले में डालें, ताकि जो पानी का ड्रोनेज है वह जल्दी से अच्छे से बह के बाहर हो जाए, रुके ना गमले पे, चिपचिपा ना होना चाहिए मिट्टी, तुरंत बाहर होना चाहिए गमले पे, रुकना नहीं चाहिए, नहीं तो उससे पौधे सड़ जाते हैं। कोई भी पौधा हो, कोई भी पौधा हो, उसमें ना हमेशा रेत मतलब कि पानी रुकना ही नहीं चाहिए, तुरंत बाहर हो जाना चाहिए, नहीं तो फिर वह सड़ जाता है। और ड्रोनेज होल, गमले का जो ड्रोनेज होल है उस पर ज़्यादा ध्यान देना है आपको, ड्रोनेज होल ठीक तरह से होना चाहिए। और नीचे पे कुछ डाल दें ताकि ये ड्रोनेज होल से पानी तुरंत बाहर चला जाए। नीचे पे जैसे कि पत्थर वत्थर का टुकड़ा डाल दे, तुरंत बाहर जाए। पहले गमले में आधे ही डालना है मिट्टी, वहाँ जहाँ तक आप पौधे लगाएंगे वहाँ तक ही मिट्टी का यूज़ करें। उसके बाद उसमें पानी डाल दें। देख सकते हैं मैं पानी डाल रहा हूँ, इसी प्रकार से आपको भी पानी डालना है। उसके बाद प्लांट को निकालना है पॉलीथीन से, उसके बाद उसको ना धोना है। जो क्या है वो नर्सरी वाले उसको चिपचिपे मिट्टी पे लगाए रहते हैं, तो उसके जड़ को कम से कम थोड़ा सा जड़ दिखना चाहिए, उसका रूट है वो दिखना चाहिए। तो उसको आप पानी में धोएंगे, डुबा के, ज़्यादा नहीं धोना, नहीं तो फिर प्लांट पूरा डैमेज हो सकता है, उसके रूट्स हैं वो डैमेज हो सकते हैं। आपको आराम से ही धोना है पानी में डुबा के। हम एक पौधे से आज तीन पौधा बनाने जा रहे हैं। इसमें दो बब्स और जब मैं नर्सरी से लाया था तो बहुत छोटे छोटे बब्स थे, एक महीने में दो बब्स और निकल आए, वो बहुत बड़े हो गए हैं, देख सकते हैं आप। लाया था तो बहुत ही छोटे थे, करीब एक इंच के थे वो नीचे के दो बब्स, आज वो बहुत बड़े हो गए हैं। तो उसको भी मैं अलग से लगाऊंगा छोटे गमले पे। तो अब ऐसे डुबोना है, देखिए आप डुबो के रख देना है, जो चिपचिपा मिट्टी है वो खुद ही छोड़ देगा नीचे जाने के बाद। इस प्रकार से आपको धोना है। अब मैं ऊपर ला रहा हूँ पौधे को, देख सकते हो।
अच्छे से डुबाना है। अगर वो मिट्टी अगर निकल नहीं रहा है तो उसे आप हल्के हाथों से ज़रूर निकाल ले, मतलब जड़ें डैमेज नहीं होनी चाहिए। देख सकते हैं मैंने किस प्रकार से निकाला है, वो बड़ा पौधे जड़ें दिख रही हैं आपको। पूरा नहीं निकालना है, नहीं तो फिर पौधे डिस डिस्क्रिप बहुत ख़राब हो सकते हैं पौधे। पूरा मिट्टी कभी नहीं निकालना है, पूरा मिट्टी निकालने से पौधे तुरंत ग्रो नहीं होगा, वो पत्ते सूखने लगेंगे उसके। तो पूरा नहीं निकालना है आपको मिट्टी। दो पौधे और हैं, उसे मैं अलग कर रहा हूँ, उसको दूसरे गमले पे लगाऊंगा। आज मैं एक पौधे से तीन पौधा बनाने जा रहा हूँ। ड्रेसिना का बहुत ही खूबसूरत Indoor plant है। मैं एक से तीन बना रहा हूँ, आप देख सकते हो आप। बहुत ही खूबसूरत Indoor plant है मेरे लिए। दो प्लांट मैंने निकाल लिए हैं, अलग कर लिए हैं दो प्लांट। अब इसके बाद ऊपर से इसको मिट्टी से भरना है, जो आपने मिक्सिंग किया है वो वाला मिट्टी। उसके बाद ही इस पहले पानी डालना है, फिर जो आपने जो पौधा है उसको लेना है, उसके बाद ऊपर से फिर मिट्टी भर के उसमें पूरी वाटरिंग कर देना है भर के। फिर इसको कम से कम दो से तीन दिन तक वाटरिंग नहीं करना है, क्योंकि इसकी जो मिट्टी है वो पूरा ही गीला रहेगा अंदर गमले में। तो इसको आप वाटरिंग नहीं करेंगे दो से तीन दिन तक। जब भी आपको लगेगा कि इसकी मिट्टी सूखने लगी है, ड्राई होने लगी है, तभी आप इसमें वाटरिंग करना, नहीं तो फिर पौधे के जो पत्तियाँ हैं वो सूखने के बहुत ज़्यादा चांसेस रहते हैं, क्योंकि एक Indoor plant है, इसको ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती। outdoor plant को ही पानी की अधिक ज़रूरत पड़ती है। ये एक Indoor plant है Dracaena plant. ड्रेसिना की और वैरायटीज़ आती हैं, मेरे पास यही वैरायटीज़ है। अब चलो फिर अब छोटे पौधे को लगाने को चलते हैं, जो हमने इससे अलग किया है। दो दो छोटे छोटे पौधे हैं ना, वो लगाएंगे। अब पूरा पूरा नहीं भरना, थोड़ा खाली ही रखना है गमले को। ये देखिए छोटे प्लांट है, इसे लगाएंगे। अब इसके लिए छोटे गमले हैं दो मेरे पास, एक ही छोटा गमला है, एक वैसे ही डिब्बा है उसमें लगा रहा हूँ, वो हो जाएगा डेवलपमेंट, आप उसमें भी लगा सकते हो। इसको भी सेम वही प्रोसेस से लगाना है जिसे जिस प्रोसेस से आप बड़े प्लांट को लगाएं, सेम वही प्रोसेस इसका भी है। बस आपको ध्यान रखना है कि मिट्टी सूखने के बाद ही वाटरिंग करनी है, क्योंकि ये Indoor plant है, मिट्टी सूखे तभी इसमें वाटरिंग करें। बहुत ही अच्छा प्लांट है। हमेशा हल्के हाथों से मिट्टी को दबाएं, कभी ज़्यादा उसमें जोर ना दें, नहीं तो फिर पौधे के जो रूट्स हैं वो डैमेज हो सकते हैं। आप आराम से ही लगाएं, पूरे पानी से भर दे उसको। उसके बाद इसको हमेशा ना और धूप में कभी ना रखें, क्योंकि अभी इसे आपने Ripoting किया और धूप में रखेंगे तो पत्तियां तुरंत सूखने लग जाएगी इसे।
हमेशा सेमी शेड जगह पर रखें जहाँ पर आ, मतलब सनलाइट आए, लेकिन उतना डायरेक्ट सनलाइट नहीं पड़ना चाहिए इसमें। इसे हमेशा जैसे कि आप नेट के नीचे रख सकते हैं, किसी बड़े प्लांट के नीचे रख सकते हैं, जहाँ पर हमेशा छाँव रहता हो, ऐसी जगह पर रखें। इस प्लांट की जो है रेट वो है कम से कम आपको सौ से डेढ़ सौ के बीच में ही मिल जाएगी। ये बहुत ही अच्छी प्लांट है। मैंने आज एक प्लांट से तीन प्लांट्स बनाए हैं। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, अब अगले वीडियो में मिल।